नमस्कार, मैं शिल्पा आप सबका स्वागत करती हूँ NCERT के लाइव इंटरैक्टिव कार्यक्रम में। और इस सेशन में हम बात करने वाले हैं सेपरेशन ऑफ Substances, साथ ही हम जानेंगे Innovative Ways of Assessment के बारे में। और ये सेशन होगा अपर प्राइमरी लेवल के लिए। और हमारे साथ उपस्थित है डॉक्टर रविजोत संधू, जो कि नवयुग स्कूल नई दिल्ली से हैं। आपका स्वागत है डॉक्टर रविजोत।
नमस्कार। नमस्कार बच्चों।
डॉक्टर रविजोत, जैसे कि आपके पहले दो सेशंस हो चुके हैं जहां पर आपने हमें समझाया था कि मिक्सचर्स के सेपरेशन के बारे में, उनमें जो प्रेजेंट कंपोनेंट्स है उसके सेपरेशन के बारे में हमें मैम ने समझाया था। जैसे जो मेथड आपने बताए थे hand picking, threshing, winnowing etcetera. तो आज क्या आप हमें समझाएंगे, थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को बताएं।
जी हाँ बच्चों, अगर हम थोड़ा सा रिकॉल करें तो पिछले सेशंस में हमने जाना कि अगर एक कंपोनेंट है किसी मिक्सचर में तो वो हमें एक मेथड ऑफ सेपरेशन से अल-, अलग कर सकते हैं।
जी।
और अगर शिल्पा हमारे पास ऐसा मिक्सचर है जिसमें दो तीन कंपोनेंट्स हैं, जैसे हमने लिया था सैंड, सॉल्ट, वाटर, तो उसके लिए हमने एक या दो, अ, से अधिक मेथड्स ऑफ सेपरेशन का इस्तेमाल किया था।
ओके। जी।
सैंड सेडिमेंट हो गई थी तो हमने उसको फिल्ट्रेशन कर लिया था सेडिमेंटेशन के बाद, और फिर नमक को हमने अलग किया था एवोपरेशन से, और पानी भी हमारा अलग हो गया था कंडेंसेशन से।
राइट। हाँ। जी।
तो इसलिए, अ, जो है कई बारी एक से अधिक मेथड्स ऑफ सेपरेशन का उपयोग होता है। तो क्योंकि एक छोटा सा जो है टॉपिक उसी, अ, चैप्टर में रह गया है, तो मैंने सोचा क्यों ना पहले वो हम ख़त्म कर लें ताकि बच्चों का जो है एकदम अच्छे से डिटेल में ये चैप्टर हो जाए।
जी। जी।
तो चलिए हम उसकी, अ, शुरुआत करते हैं। तो उसको करने के लिए हमें लेना होगा एक ग्लास में थोड़ा सा पानी। और
इससे पहले कि आप रविजोत जी आप स्टार्ट करें अपना ये एक्सपेरिमेंट, मैं बच्चों को बताना चाहूँगी क्योंकि काफ़ी बच्चे इच्छुक भी हो सकते हैं आपके प्रीवियस सेशन देखने के लिए, तो आप जा सकते हैं हमारे official YouTube channel NCERT official, और वहाँ मैम के सेशंस हुए थे fourth of May and fifteenth of May को, तो वो आप वीडियोस चेक कर सकते हैं। जी मैम।
ओके, तो चलिए हम शुरू करते हैं ये सोल्यूशन बनाना। और इसके लिए हमने लिया है, अ, सॉल्ट और कुछ, अ, हमने जो है जल लिया है इसमें, और एक-एक चम्मच करके हम इसमें घोलना शुरू करते हैं। तो आप भी ध्यान से देखिएगा शिल्पा कि इसमें जो है क्या, अ, जल में पूरा सॉल्ट घुल रहा है और घुल गया है।
हाँ, घुल गया।
तो एक और चम्मच हम इसमें, अ, डालते हैं।
और ये मैंने यहाँ पे इसलिए लिया है टॉपिक क्योंकि बड़ी कक्षाओं में जाके नाइन्थ से ये टॉपिक जुड़ जाता है और जब बच्चे लैब में भी जाते हैं तो उनको इस तरीके के सोल्यूशन बनाने पड़ते हैं। तो हमने सोचा क्यों ना अभी से ही शुरुआत छोटी क्लास से ही जो है बेसिक स्ट्रेंथ जो है उन लोगों की स्ट्रांग हो जाए, तो इसलिए ये मिश्रण यहाँ पे हमने कहा कि आज बना लिया जाए।
जी।
तो कुछ आप देखिए, ऑब्ज़र्व करिए कि आ, क्या सारा नमक इसमें घुल गया है या
अभी तो घुला हुआ दिख रहा है।
घुला हुआ दिख रहा है?
हाँ जी।
तो एक और चम्मच हम डालते हैं।
यहाँ पे मैं अपनी ऑब्जर्वेशन बता सकती हूँ?
बिल्कुल बिल्कुल, आपको ही ऑब्जर्वेशन मैं आपको अपना स्टूडेंट समझ के पूछ रही हूँ कि यहाँ आप क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं।
ओके। यहाँ पे मैं देख रही हूँ, मतलब I am actually curious to know कि ये बाकी पहले जब आपने डिसॉल्व किया तो सारा नमक डिसॉल्व हो गया, लेकिन अभी एक लेयर है सॉल्ट के नीचे।
अच्छा, तो that means अब जो है इसमें आप भी देख सकते हैं अगर, तो नीचे जो है थोड़ा सा नमक जो है वो घुला नहीं है, अनडिजॉल्व रह गया।
हम्म, जी।
तो इतने अमाउंट ऑफ वाटर में इतना ही नमक घुल पाता है, और जब इस तरीके का सोल्यूशन और अपने आप में नमक नहीं घोल रहा तो ये एक हमारा सोल्यूशन बन गया है जिसको हम कहते हैं सैचुरेटेड सोल्यूशन। तो बच्चों ये आप भी ये भी नोट कर लीजिए कि ये जो हमारा विलयन है ये संतृप्त विलयन बन गया है हमारा, और ये सैचुरेटेड सोल्यूशन जो है आगे की कक्षाओं में आपने बनाना सीखना है। तो ये आ, बहुत ज़रूरी है कि सैचुरेटेड सोल्यूशन जो है वो क्या है। तो चलिए अब हमने सैचुरेटेड सोल्यूशन तो बना लिया, अब हम थोड़ा सा जो है इसको आगे बढ़ाते हैं। और बच्चों आपको अब ये जिज्ञासा होगी कि ये चैप्टर तो तकरीबन ख़त्म हो गया है, तो हमें असेस कैसे किया जाएगा। तो दिव्या, मैं पूछना चाहूँगी कि जब आप स्कूल में थे तो आपको किस तरीके के सवाल पूछे जाते थे?
हाँ। अगर मैं क्वेश्चन पेपर्स की बात करूँ तो एक लॉन्ग क्वेश्चंस आते थे, लॉन्ग टाइप क्वेश्चंस, एक शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस और match the following, true and false, ऐसे कुछ क्वेश्चंस आते थे।
तो ठीक है, जैसे कि आ, आपने बताया कि क्वेश्चंस जो अक्सर हम लोग सवाल आ, पूछते हैं क्लासेस में, तो वो short question answer, long question answer या one word answer, fill in the blanks, match the following, इस तरीके के होते हैं। तो आप ये देखिए इसमें क्वेश्चन जैसे मैंने पूछा है what is winnowing, what is sieving, what is saturated solution, तो डायरेक्टली ये रोट मेमोराइजेशन को बढ़ावा देते हैं।
राइट।
तो क्या आपको भी टेस्ट और एग्ज़ाम से पहले कैसा फील होता था जब आज मैडम बोलती थी कि भाई आज टेस्ट है और आप क्लास में जाते थे टेस्ट लिखने के लिए, तो आपको क्या भावना के साथ जाते थे?
हाँ। तो भावना ऐसी कुछ होती थी कि एग्ज़ाम तो हमें देना है, लेकिन अगर हम भूल गए तो जो याद किया है वो हमारे दिमाग से निकल गया उस टाइम पे, फिर क्या?
हाँ, तो मतलब कई बच्चे जो हैं वो सवालों को का उत्तर रट लेते हैं और होता है कि भाई क्लास में जाएं और फटाफट उसको जो है रटा हुआ हम लिख दें।
जी।
तो इसी बात के पे हम आज चर्चा करेंगे। तो डिफरेंट टाइप ऑफ असेसमेंट्स क्या हो सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट Innovative वेज कि बच्चों को पता भी ना लगे कि उनको असेस किया जा रहा है और वो मज़ेदार ढंग से हम उनको असेस भी कर लें और साथ-साथ लर्निंग भी हो जाए।
हम्म। ओके।
तो उससे पहले हम थोड़ा सा ये जान लेते हैं कि डिफरेंट वेज ऑफ Assessment क्या होते हैं। सो, एक है हमारा असेसमेंट ऑफ लर्निंग, एक होता है असेसमेंट फॉर लर्निंग और एक है असेसमेंट एज लर्निंग। तो इसमें हम लोग को ये ध्यान रखना है कि जब हम बच्चों को सवाल करें और पूछें तो सवालों में जो है उनकी लॉजिकल थिंकिंग डेवलप हो, साइंटिफिक टेम्पर डेवलप हो, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स डेवलप हो, बच्चों में क्रिएटिविटी आए और वो थोड़ा सा थिंक करें आउट ऑफ बॉक्स।
जी।
तो पहले हम लोग देखते हैं असेसमेंट ऑफ लर्निंग क्या है। तो the purpose of this kind of assessment is usually summative. तो ये जो असेसमेंट ऑफ लर्निंग है इसको mostly at the end of the unit हम लोग करते हैं। तो ये अक्सर जैसे नॉर्मल एग्जाम्स लिए जाते हैं तो वो हो जाता है असेसमेंट ऑफ लर्निंग। और फिर आता है असेसमेंट फॉर लर्निंग। तो इसमें शिफ्ट करता है, फॉर है, फॉर मतलब कि असेसमेंट जो है वो फॉर्मेटिव हो गया। तो ये असेसमेंट फॉर लर्निंग है। तो जब असेसमेंट जो है वो आप लोगों का असेसमेंट जब नॉलेज डेवलप हो रही होती है तो उस समय पे जो असेसमेंट किया जाता है तो उसको हम लोग कहते हैं असेसमेंट फॉर लर्निंग। और फिर एक थर्ड टाइप का भी हम डिस्कस कर लें, that is assessment as learning. तो असेसमेंट एज लर्निंग में एक्चुअली बच्चा जो है वो इंडिपेंडेंट लर्नर होता है और वो खुद अपने आप जो है वो नॉलेज को ग्रहण कर कर रहा होता है। He reflects on his own work. तो अगर हम डेफिनेशन देखना चाहें तो देखिए, through this process students are able to learn about themselves as learner and they become aware of how they learn. तो इसके ऊपर हम लोग ये तीनों चीज़ों को हम लोग ध्यान रखते हुए अपना जो है वो असेसमेंट तैयार करेंगे। तो जैसे अभी आपने देखा जो हमने सैचुरेटेड सोल्यूशन बनाया, तो ये भी एक असेसमेंट के तौर पे अगर हमें क्लासरूम में ले जाना हो तो हम इसको कैसे करेंगे, तो इस पे थोड़ी सी चर्चा करेंगे। तो पहला हमारा असेसमेंट हो जाएगा डिमॉन्स्ट्रेशन एक्टिविटी के द्वारा असेसमेंट। तो उसके लिए हमने कुछ क्वेश्चंस तैयार किए हैं। तो देखिए, जैसे ये हमारा एक असेसमेंट शीट है कि name the components present in the solution. तो ये देखिए, अब आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि ये आपने एक सोल्यूशन तैयार किया था। तो जब बच्चा डिमॉन्स्ट्रेशन टीचर कर रही है तो यहाँ पे आप बताइए इसका आंसर क्या होगा शिल्पा?
इसमें सॉल्ट है, वाटर है।
तो ये दो कंपोनेंट्स हैं, तो ये बच्चे ने खुद किया और टीचर ने उसको असेस कर लिया, क्योंकि ये क्वेश्चन का आंसर तो आप ही ने बताया।
जी। जी।
Then how many spoons of salt got dissolve? तो ये बच्चे ने जब जो है देखा कि टीचर डिसॉल्व कर रही हैं तो चार या पाँच स्पून हैं, तो वो बच्चा ध्यान रखेगा। तो साइंस का एक ये भी एस्पेक्ट होता है टू डेवलप ऑब्जर्वेशन स्किल्स, तो उसको ध्यान से देखना है हर चीज़ को।
राइट।
और what happens to the salt which remains undissolved, कहाँ पे गया वो?
वो नीचे लेयर एक फॉर्म हो गई। जी।
ओके, सो ये it settles at the bottom. तो इस तरीके के अगर हम वर्कशीट तैयार कर सकते हैं, does it mean no more salt can be dissolve? तो उसको एक भय सा नहीं होगा कि मुझे डेफिनेशन पूछी जा रही है कि what is saturated solution. तो वो खुद ही देख रहा है कि इसमें तो और कोई मात्रा में सॉल्ट जो है वो डिसॉल्व हम कर ही नहीं पा रहे हैं, तो इसका नाम जो है एक नया उसने सीख लिया, सैचुरेटेड सोल्यूशन। तो इस तरीके से हम लोग असेसमेंट कर सकते हैं। This is demonstration activity based assessment. और इसमें लर्निंग बाय डूइंग हम थोड़ा सा इसको आगे बढ़ाएंगे। तो इसमें हम बच्चों से बोलेंगे कि देखिए इसमें तो अभी आपने नमक घोला है, तो अगर नमक की जगह चीनी हो तो क्या नमक तो पाँच चम्मच से जो है वो सैचुरेट हुआ इतना अमाउंट ऑफ, तो बच्चों को हमने बोला कि आप सेम अमाउंट ऑफ वाटर लीजिए और उसमें अब चीनी घोलिए एक एक चम्मच करके, तो कितने चम्मच चीनी जो है सेम अमाउंट ऑफ वाटर को सैचुरेट करेगी।
हम्म। जी।
तो ये एक तरीके से असेसमेंट भी हो जाएगा और लर्निंग बाय डूइंग भी हो जाएगा।
डूइंग भी हो जाएगा, राइट।
तो इसी एक्टिविटी को आगे हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे और एक होता है हमारा जो हमने कहा था असेसमेंट एज लर्निंग। तो अब देखिए ये हमने ये अब टीचर को इस तरीके से वर्कशीट्स तैयार करनी है कि स्टेप बाय स्टेप इसमें बच्चा खुद सीखेगा, उसमें हम क्लू नहीं दे रहे हैं ना हम डिमॉन्स्ट्रेट कर रहे हैं। तो जैसे हमने किया कि add small quantity of salt to this saturated solution, ये सोल्यूशन हमारा सैचुरेट हो गया है, तो इस सैचुरेटेड सोल्यूशन में हमने थोड़ी मात्रा में और नमक डाला एंड उसको हमने किया गरम। आप गरम पानी भी ले सकते हैं सेम मात्रा में, लेकिन अगर हमने हीट किया तो what do you find, तो ये बच्चा खुद हीट करेगा और फाइंड आउट करेगा।
ओके।
तो सेकेंड है what happens to the undissolved salt left at the bottom of the glass. Now the child will observe and self वो लर्न करेगा क्या ये सॉल्ट डिसॉल्व हो जाता है। तो उसमें थोड़ी जिज्ञासा भी होगी जब ये वर्कशीट उसको दी जाएगी तो जाके उसको करेगा। और अगर ये डिसॉल्व हो जाता है तो क्या मैं और इसमें सॉल्ट मिला दूं, क्या वो भी डिसॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से जब उसने काफ़ी मात्रा में और सॉल्ट डिज़ोल्व कर लिया तो उसकी लर्निंग भी बनी है, सेल्फ इंडिपेंडेंट लर्नर भी हुआ वो, और साथ ही साथ असेसमेंट भी हो गया। तो इसमें जो है अब हम बोलेंगे कि यहाँ लिखा है जैसे कि इस हॉट सोल्यूशन को हम ठंडा होने दें, और क्या ठंडा होने के बाद जो सारा मात्रा घुल गया था नमक का, तो क्या वो वापस दिखता है? तो इस तरीके की एक्टिविटी के साथ साथ बच्चा खुद लर्निंग भी कर रहा है और असेसमेंट भी हो रहा है। तो हाँ, लेकिन थोड़ा ध्यान रखा जाए जहाँ भी हीटिंग का प्रयोग होता है, so that should be done under adult supervision.
Right. Right.
So ये एक तरीके का असेसमेंट हो गया। अब इसी चैप्टर को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए देखिए कि आजकल कोविड नाइन्टीन के लिए सबने मास्क पहने हुए हैं। तो एक मैं चित्र लेके आई हूँ, टीचर्स को भी थोड़ा सा बढ़ावा देना चाहिए कि न्यूज़पेपर बच्चे ज़रूर पढ़ें। तो न्यूज़पेपर कटिंग का उपयोग जो है वो हम असेसमेंट में भी कर सकते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे एक चित्र मैं लेकर आई हूँ और ये चित्र है, न्यूज़ है अप्रैल 20 2015 की। तो जो 2015 में शिल्पा मास्क लगा के बच्चे स्कूल जाने लगे थे और पुलिस वाले भी जो पे खड़े होके मास्क पहना करते थे, तो तब वो मास्क क्यों पहन रहे थे?
हम्म।
आप बता सकते हैं तब वो मास्क क्यों पहन रहे थे?
पॉल्यूशन की वजह से।
तो पॉल्यूशन की वजह से। तो उस टाइम पे मास्क जो है वो एक तरीके से फ़िल्टर कर रहा था। तो हमने यहाँ पे सेपरेशन ऑफ Substances में पढ़ा है, सेपरेशन ऑफ Substances में फिल्ट्रेशन।
हम्म। राइट।
तो वहाँ पे बच्चों को इसको कनेक्ट कर सकते हैं डेली लाइफ से और पूछा जाए कि भाई वहाँ पे क्या चीज़ वो फ़िल्टर कर रहा था। और आज की डेट में जब कोविड नाइन्टीन है तो what is the role of mask here? तो ये ओपन एंडेड इस तरीके के सवाल देकर बच्चों को आप असेस करिए ताकि उनको भी थोड़ा सा जो है वो इंटरेस्टिंग लगे और वो एक्सप्लोर करें और फिर जो है वो अपने आंसर्स ढूंढकर लिखें।
राइट।
तो थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं और हम असेसमेंट को और भी इंटरेस्टिंग बनाने के लिए बच्चों को कहानियाँ सुननी बहुत पसंद है। क्यों शिल्पा, आपको आ, कहानी सुननी पसंद है?
जी। बिल्कुल।
तो चलिए एक छोटी सी कहानी पढ़ते हैं वाइज फार्मर की। तो ये पहले दो सेंटेंसेस आप ही पढ़ दीजिए।
जी। A farmer was sad, oblique happy to see his healthy wheat crop ready for harvest.
तो यहाँ पे दो शब्द दिए हुए हैं, सैड एंड Happy.
Happy.
तो बच्चा जो है साथ साथ चूज भी करेगा कि भाई कौन सा आंसर सही होगा, right.
Right.
So what is the second sentence?
He harvested the crops and left it under the sun oblique rain to dry the stalks.
So हम लोगों को जो है थ्रेशिंग से पहले बच्चों को बताया था कि जो स्टॉक्स है उसको ड्राई किया जाता है। तो यहाँ पे बच्चा जो है कहानी के रूप में ठीक है कि भाई उसको ड्राई कैसे करना है तो सन चूज़ करेगा।
Ji.
आगे।
To separate the seeds from the bundles of stalk, he handpicked and threshed them. So there's an option, yeah.
So hand picking option है कि हैंड पिकिंग करे या वो थ्रेशिंग करे।
हाँ. Threshing हो.
तो ये इस तरीके से कहानी के रूप में जो है हम बच्चों को एक्चुअली असेस करते जा रहे हैं कि उनको डिफरेंट मेथड्स ऑफ सेपरेशन जो है वो कितना पता है। आगे देखते हैं, after gathering the seed grains he wanted to separate the stones and husk from it. तो उसकी वाइफ ने क्या किया?
His wife winnowed, oblique threshed them to separate the husk and later sieved, oblique handpicked to remove stones from it.
तो ये देखिए कि सुंदर तरीके से कहानी आगे बढ़ रही है और बच्चों को जो है दोनों में ऑप्शन जब वो चूज करेंगे तो थोड़ा सा सोचेंगे, थोड़ा सा लॉजिक लगाएँगे।
Right.
तो ये जो है इस तरीके से अगर हम लोग स्टोरीज़ के रूप में असेसमेंट करें तो बच्चों को भी खूब आनंद आएगा और उनका साथ ही साथ असेसमेंट भी हो जाएगा।
बिल्कुल।
तो
और इससे एक एक बात और है, विजुअलाइज विजुअलाइजेशन पावर भी स्ट्रांग हो रही है, मतलब हम वो इमेजिन कर रहे हैं उस टाइम पे क्या वो चीज़ हुई है।
बिल्कुल हाँ, आपने एक बहुत बढ़िया पॉइंट इसमें ऐड कर दिया कि बच्चा जो है वो क्योंकि वो पढ़ चुका है इसके बारे में, सारे पिक्चर्स देख चुका है, डिस्कशन हो चुका है क्लास में, तो डेफिनेटली जब भी आप कोई चीज़ पढ़ रहे होते हैं तो आप विजुलाइज करते हैं, इमेजिनेशन आपकी स्ट्रांग बनती है।
Yes, that's the correct answer.
तो ये हो गया wise farmer and his wife जो है वो उन्होंने सीव या फिल्टर करके अपना जो है जाके किस तरीके से जो खेत में उगाया था वो किस तरीके से उसका जो है थ्रेशिंग कर रहे हैं या हैंड पिकिंग कर रहे हैं, सीविंग कर रहे हैं, तो सारे मेथड्स ऑफ सेपरेशन इसमें कवर हो जाते हैं।
जी। आटा। जी।
अब एक और तरीके का असेसमेंट मैं आपके सामने लेके आई हूँ and that is called situation based assessment. एक सिचुएशन दे दी जाए बच्चे को और वहाँ पे भी वो इमेजिन करेगा, वहाँ पे वो अपनी जो है थोड़ा सा लॉजिकल थिंकिंग भी उसको करनी पड़ेगी क्योंकि जो है वो पढ़ चुका है उसके बारे में और उस सिचुएशन में उसने अपने आप को ढाल के वो सवाल का उत्तर देना है। तो देखिए क्या है ये सवाल। Sonu, Lovely and Bob have to dissolve maximum amount of sugar in the same amount of milk as to win a game. तो एक गेम खिला रहे हैं जिसमें सोनू, लवली और बॉब को सेम अमाउंट ऑफ दूध मिला है और उसमें उनको घोलना है चीनी। लेकिन देखिए यहाँ पे ट्रिक क्या है, बॉब को तो हॉट बॉइलिंग मिल्क मिला, वाइल लवली को जो है आइस कोल्ड मिल्क मिला है, और सोनू जो है उनकी टीम का तीसरा मेंबर, उसको ल्यूक वार्म रूम टेम्परेचर पर मिल्क मिला है।
रूम टेम्परेचर।
तो अब क्वेश्चन क्या है देखिए, whom do you think would win the game and why? तो ये जो है पूछा तो हमने सेम ही चीज़ को है, हमने सैचुरेटेड सोल्यूशन के बारे में बच्चों से पूछना चाहा और उसमें जैसे हीटिंग का कॉन्सेप्ट जोड़ा गया है, लेकिन इसको एक सिचुएशन देके थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बना दिया है।
जी।
तो इस तरीके के भी असेसमेंट हम बच्चों को कर सकते हैं।
राइट।
अब एक बहुत ही मुझे जो आ, अच्छा लगता है कि बच्चों को हम लोग multiple choice questions objective type देते हैं, लेकिन एक धारणा सी बनी हुई है कि हमेशा एमसीक्यू में चार ऑप्शंस होते हैं शिल्पा, और चार में से कितने सही होते हैं?
जी।
यूजुअली एक सही होता है।
उसमें से एक सही होता है।
तो ए बी सी डी करके हम देते हैं बच्चों को और बच्चा उसमें से जो भी सही होता है वो ऑप्शन करेक्ट कर लेता है। तो क्यों ना इस धारणा को हम लोग तोड़ें और उसमें से ज़रूरी ना हो कि एक ही ऑप्शन सही हो, दो ऑप्शन भी सही हो सकते हैं, तीन भी सही हो सकते हैं। क्यों ना ऐसा एमसीक्यू डेवलप किया जाए जिसमें हम दस ऑप्शंस दें, नौ सही हो एक गलत, या नौ गलत हो और एक सही। तो इसमें कितनी बढ़िया प्यारे तरीके से बच्चों की जो है वो हम लोग थिंकिंग आउट ऑफ बॉक्स भी होगा और थोड़ा सा लॉजिकल थिंकिंग भी बढ़ेगी।
राइट।
तो यहाँ पे मैं लेकर आई हूँ एक ये ट्रेडिशनल एमसीक्यू मैंने रखा है। तो यहाँ देख रहे हैं ये कह रहा है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन is. अब बच्चों ने न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन पढ़ी है एसिड और बेस के बारे में और उन्हें पता है कि उससे बनता है सॉल्ट एंड वाटर। तो वो यहाँ पे देख लेंगे, फिजिकल एंड रिवर्सिबल नहीं है, physical change that can not be reversed ये भी नहीं है। तो शिल्पा बताइए इसमें से कौन सा आपको लग रहा है कि जब एसिड और बेस बनता है तो कौन सा सवाल का ये उत्तर सही होगा?
वो न्यूट्रल हो जाता है इतना मुझे पता है। Physical and reversible change, physical change that can not be reversed, chemical and reversible change, chemical change and that can not be reversed. मुझे तो डी ऑप्शन सही लग रहा है।
हाँ, तो शिल्पा ने जो है वो अपना डी ऑप्शन दिया है, लेकिन चलिए सही तो हमारा जो है वो केमिकल एंड रिवर्सिबल चेंज है।
ओके।
तो इसको इस तरीके से बच्चों का एक ऑप्शन जो है, अभी यहाँ पे मैं एक और बता दूँ बात शिल्पा, क्योंकि मेरे पास बहुत तरह तरह के असेसमेंट हैं तो हम पूरों को हम लोग सॉल्व नहीं कर पाएंगे क्योंकि बच्चों को हमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ असेसमेंट से जो है वो रूबरू करवाना है।
हम्म।
लेकिन हाँ, कहीं ना कहीं जहाँ पे बनेगी बात तो वहाँ ज़रूर सॉल्व भी करेंगे।
जी।
और बच्चे बाद में ज़रूर कमेंट बॉक्स में अगर आप उत्तर जानना चाहें तो आप ज़रूर मुझे संपर्क करिए। अब एक देखिए क्वेश्चन है, which of the following when present in atmosphere causes acid rain. तो ये यहाँ पे करते हैं, थोड़ा इंटरेस्टिंग है।
हम्म। ठीक।
Sulphur dioxide, carbon dioxide, oxygen, nitrogen oxide, इनमें से एटमॉस्फेयर में एसिड रेन जो है वो किन वजह, किन की वजह से होता है। तो अब ये एमसीक्यू है तो यूजुअली बच्चा एक टिक कर देगा। तो अगर आपके जहन में क्या आता है, कौन सा सही होगा उत्तर इसका?
I remember A, sulphur dioxide,
ठीक, तो शिल्पा ने ए मान लिया, लेकिन इसका जो सही उत्तर में सल्फर डाइऑक्साइड भी है और नाइट्रोजन Oxides भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं।
nitrogen oxide. Okay.
तो यहाँ देखिए दो ऑप्शन सही हो गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। Fire cannot be produced if any of the following is absent.
Okay.
तो ये हमारा जो क्वेश्चन है इसमें कितने ऑप्शन सही हैं ये देखते हैं।
तो चलिए बताइए आप आंसर।
मतलब आग कब प्रोड्यूस नहीं हो सकती अगर इसमें से कोई भी एब्सेंट हो तो?
एब्सेंट हो, Yes,
lighter, fuel, heat, air, क्या नहीं होगा तो फायर प्रोड्यूस नहीं हो पाएगी?
नहीं होगी। Fire can not be produce if any of the following is absent.
Air,
Air absent है तो फायर नहीं होगी, बिल्कुल सही,
और अगर हीट सॉरी फ्यूल नहीं है तो भी नहीं आग हो पाएगी।
बिल्कुल नहीं होगी।
लाइटर, कोई सोर्स चाहिए हमें इग्नाइट करने के लिए।
हाँ, इग्नाइट करने के लिए तो वो हीट में कवर हो जाएगा।
ओके
तो ये जो है तीन ऑप्शन सही हैं। तो इसी तरीके से M Qs, M C Qs, multiple choice questions develop कर सकते हैं हम लोग, जिसमें तरह तरह के जो हैं वो डिफरेंट ऑप्शंस सही हों। तो एक और जो है इसको आगे बढ़ने से पहले मैं जो बार बार थिंक आउट ऑफ बॉक्स कह रही हूँ उसके ऊपर हम लोग थोड़ा सा चर्चा करेंगे।
जी।
तो ये यहाँ पे मैं लेकर आई हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल। ये देखिए, ये आपने पढ़ा है कक्षाओं में कि acid turns blue litmus red and base turns red litmus blue.
hmm Blue hmm
अब यहाँ पे मैं तीन सॉल्यूशंस हैं, तीनों तकरीबन ट्रांसपेरेंट हैं। तो आप कैसे पता लगाएंगे कि इसमें एसिड कौन सा है, बेस कौन सा है, या मैंने वाटर ले लिया एक में तो वाटर कौन सा है? तो ये कुछ इंटरेस्टिंग सा सवाल हो गया।
जी।
लेकिन हाँ, ऐसा क्वेश्चंस को हम सॉल्व करने के लिए इंडिकेटर्स की मदद लेते हैं।
राइट।
और यहाँ पे मैं ये भी बताना चाहूँगी कि टीचर से दरख्वास्त है कि जब भी हम लोग असेसमेंट लें तो एकदम चैप्टर के एंड में ना लें, जब टॉपिक पढ़ा रहे हैं तो साथ-साथ उसके असेसमेंट भी होता चले, और प्रैक्टिकल्स के असेसमेंट लास्ट में ही क्यों।
तब ड्यूरिंग, राइट।
तो ऐसा एक थिंक आउट ऑफ बॉक्स वाला क्वेश्चन है ये। अब देखिए शिल्पा, मेरे पास केवल रेड लिटमस है और यहाँ लिखा है कि मुझे ब्लू लिटमस भी चाहिए तभी मैं एसिड का टेस्ट कर सकती हूँ।
हम्म हम्म हम्म
तो लेकिन हमारे पास तो केवल रेड है, तो इसको चलिए करते हैं रेड को।
ओके।
तो रेड हमने लिया ये, तो रेड को मैंने इसमें डाला, एक रेड लिटमस मैंने इसमें डाला और एक रेड लिटमस मैंने इसमें डाला। अब देखते हैं कि किसमें रेड लिटमस, रेड लिटमस यदि ब्लू हो जाता है, red litmus turns blue,
हम्म तो that's base.
that is base. तो देखें किसमें ब्लू हो रहा है,
ये तो परफेक्टली ब्लू हो गया ऑलमोस्ट।
तो ये ब्लू हो गया, इसका मतलब कि ये हमारा हो गया बेस।
बेस।
तो बेस तो हमने पता लगा लिया, अब इसको हम कर दें अलग, ठीक है। तो ये हमारा बेस है। अब हमारे पास रह गए दो, इसमें से पानी कौन सा है और एसिड कौन सा है, ये हमें पता लगाना है। लेकिन एसिड के लिए मेरे पास ब्लू लिटमस नहीं है, तो अब हम क्या करें बताइए शिल्पा।
जी।
अगर हमारे पास ब्लू लिटमस नहीं है और अगर हमें एसिड चेक करना है और हमारे पास रेड लिटमस है तो that means colour change नहीं होगा?
हम्म। कलर चेंज नहीं होगा, लेकिन हमें तो ब्लू लिटमस की आवश्यकता होती तभी हम सही तरीके से पता लगा सकते इसका।
जी जी।
तो यहाँ पे चलिए, क्योंकि समय कम है तो मैं आपको बता दूं कि बच्चा थोड़ा सा थिंक आउट ऑफ बॉक्स ही जो मैं बार बार बात कर रही थी, तो ये देखिए, ये हमारे पास ये जो है ये हमारा रेड लिटमस था और ये हो गया ब्लू।
ब्लू
तो इसको अगर मैं यहाँ पे दो हिस्सों में डाल के एक इसमें डालती हूँ और एक इसमें डालती हूँ, तो देखिए ये ब्लू जो है उसको होना था रेड। तो देखिए हो गया ना चमत्कार।
राइट।
तो ये ब्लू लिटमस है हमारा, blue litmus has turned red. तो ये बच्चों के पास अगर अवेलेबिलिटी एक ही लिटमस की है तो तो भी हम पता लगा सकते हैं। तो यहाँ थोड़ा सा बच्चों को लॉजिकल थिंकिंग करके थोड़ा सा हट कर सोचना पड़ेगा, तो ये सवाल भी आप कर सकते हैं।
जी।
तो टीचर्स अगर इस तरीके से इंटरेस्टिंग सवाल बच्चों के आगे रखे तो डेफिनेटली साइंटिफिक टेम्पर जो है उनको डेवलप होगा।
जी।
और प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल, क्योंकि देखो यहाँ पे मैं बताऊँ, एक्चुअल में हम अपने देश के बच्चों को इतना कॉन्फिडेंस उनमें डेवलप करना है कि लाइफ में, ज़िंदगी में कोई भी प्रॉब्लम आए तो उसका सल्यूशन है, और ये बात साइंस सिखा देता है उनको। तो इसलिए बच्चों को हमने ये नॉलेज ज़रूर देनी है। तो चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं और किस तरीके से हम और डिफरेंट तरीके से सवाल पूछ सकते हैं। यूजुअली आपने देखा होगा कि अगर हमें प्लांट और एनिमल सेल्स के बारे में पढ़ाया जाए तो टीचर अक्सर सवाल पूछती है what is the difference between plants and animals, और हम बीच में एक लाइन खींचते हैं और डिफरेंसेस हम लिखना शुरू कर देते हैं।
जी।
तो इसी सवाल को थोड़ा सा हटकर हम लोग अगर पूछें तो थोड़ा इंटरेस्टिंग हो जाएगा। तो उसके लिए है ये देखिए Venn diagram. So Venn diagram क्या है पहले मैं थोड़ा सा बता दूं कि वेन डायग्राम ऑर्गेनाइज करता है किसी भी जो है आपकी इंफॉर्मेशन को, तो विजुअली जो है वो उसमें ओवरलैपिंग सर्कल्स होते हैं और इंफॉर्मेशन को विजुअली वो रिलेशनशिप्स कोई भी दो आइटम्स के बीच में बताता है और सिमिलैरिटीज़ और डिफरेंस। तो देखिए यहाँ पे अगर आप ये कैमरा यहाँ फोकस कर रहा है, सेल स्ट्रक्चर अगर बच्चों ने पढ़ा तो हमने वेन डायग्राम बनाया।
जी।
तो वेन डायग्राम में इस सर्कल में एनिमल्स के लिए हमने लिख दिया कि lysosome, small vacuole, cilia and flagella and centrosome, ये केवल एनिमल सेल में प्रेजेंट है।
centrosome.
और प्लांट सेल्स में केवल प्लास्टिड होते हैं, सेल वॉल होती है, क्लोरोप्लास्ट और लार्ज वैक्यूल ये केवल प्लांट्स में देखे जाते हैं।
हम्म। राइट।
तो ये तो दोनों डिफरेंस हो गए और दोनों में जो कॉमन चीज़ें हैं तो कॉमन चीज़ भी जो है वो हम दिखा सकते हैं।
हम्म हम्म। जी।
तो ये कॉमन हो गया न्यूक्लियस, सेल मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म, माइटोकॉन्ड्रिया और Golgi bodies.
Golgi bodies.
तो जो कॉमन होती हैं वो हम लोग सेंटर में लिख लेते हैं। तो इस तरीके से वेन डायग्राम भी बनाए जाते हैं।
It's really a wonderful idea.
हाँ
मतलब हम भी जब बचपन में लिखते थे तो ये चीज़ हमें नहीं सिखाई गई। जी।
हाँ, तो ये देखिए, वैसे ही मैंने हर्बीवोर, ओमनीवोर और कार्निवोर इनको भी हमने वेन डायग्राम से यहाँ दिखाया है कि बच्चे ये छठी में पढ़ते हैं इन तीनों के बारे में।
कार्निवोर, हाँ हाँ।
तो ओमनीवोर्स का जो कॉमन पॉइंट्स हैं वो उसने एग्जाम्पल यहाँ सेंटर में लिख लिए, और हर्बीवोर्स because ये सिर्फ प्लांट ईटिंग एनिमल्स हैं उनको एक साइड कर दिया और जो वो उसको एक तरफ कर दिया।
हम्म। राइट।
वेन डायग्राम भी बहुत ही एक इंटरेस्टिंग वे से हम लोग करते हैं। तो करते हैं। और अब ये देखिए पाई चार्ट। बच्चों को क्योंकि न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, इंफॉर्मेशन वो लोग को इन्फर करनी आनी चाहिए कि अगर इस रूप में कोई पोल्यूशन के बारे में या वीट प्रोडक्शन कौन से देश में ज़्यादा हो रहा है, कम हो रहा है, इस तरीके से अगर दिखाया जाए तो ये भी बच्चों को जो है वो इंटरप्रेट करना आना चाहिए।
जी।
तो यहाँ पे ये पाई चार्ट में आप देख रहे हैं कि डिफरेंट डिफरेंट कलर्स दिए हुए हैं। इस पाई चार्ट को ये मैंने NCERT की किताब से लिया है, तो थोड़ा सा क्योंकि यहाँ बारीक है, मैंने खुद बनाने की कोशिश की ताकि बच्चों को क्लियरली थोड़ा दिखाई दे जाए। तो ये पाई चार्ट में देखिए, जैसे आप देख रहे हैं कि ये येलो कलर का जो है दैट इज़ दी मेटल.
जी।
तो ये दो फैमिलीज़ को दर्शाया है। इस फैमिली ने मेटल को अलग किया, किचन वेस्ट को अलग किया, ये पिंक कलर का किचन वेस्ट है, और पॉलीथिन बैग को भी अलग किया और अलग किया उन्होंने न्यूज़पेपर को। और ये दूसरी फैमिली वाई है, इस फैमिली ने मेटल को अलग किया, न्यूज़पेपर को अलग किया, लेकिन किचन वेस्ट और पॉलीथिन बैग को अलग नहीं किया।
हम्म।
तो which of the two families are environmentally conscious, तो ये आपको उत्तर बताना है।
जी।
तो ये पाई चार्ट से आप बता सकते हो, बताइए आप आंसर.
हाँ, बता सकते हैं, क्योंकि जैसे फर्स्ट में ऑप्शन है kitchen waste, polythene bag, metal और न्यूज़पेपर को उन्होंने अलग किया।
So that means waste segregation इन्होंने बहुत बढ़िया ढंग से किया है।
right. जी।
तो बच्चा पाई चार्ट से इंस्टेड ऑफ आस्किंग एक सा सवाल आप एक स्टेम दे दीजिए कि you know one family does not separate kitchen waste and polythene, is it, मतलब क्या वो वेस्ट सेग्रीगेशन कर रहे हैं, एनवायरमेंटली फ्रेंडली क्यों नहीं है ये तरीका।
हम्म। हम्म।
तो बच्चे को थोड़ा सा बोरियत सी आ जाती है और एक इतना बड़ा सा आपने सवाल दे दिया, तो उसी सवाल को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बना के अगर हम लोग पाई चार्ट में पूछ लें तो वो भी बहुत जो है एक बढ़िया ढंग है इसका सेग्रीगेशन भी शो कर रहा है।
जी।
इसमें डिफरेंट डिफरेंट आप लोग जो है टॉपिक्स उठाकर पाई चार्ट्स बना सकते हैं।
राइट।
तो ये हमारा हो गया पाई चार्ट के द्वारा Assessment. और अब एक और बढ़िया Assessment लेकर हम आए हैं, जिसमें देखिए ये मुझे बहुत ही पसंद है। एक चैप्टर है हमारे एट्थ में, वो चैप्टर का नाम है क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट तो इसका मैंने नाम रखा है सहज इंटरव्यूज़ his दादाजी। तो देखो जब सहज अपने दादाजी को पूछेगा तो क्योंकि ये मेरे को कैसे आइडिया आया, एक बार मैंने क्लास में जब ये चैप्टर पढ़ाया तो मैंने पहले से ही बच्चों के ग्रैंड पेरेंट्स को क्लास में इनवाइट किया और उनसे पूछा कि उनके ज़माने में किस तरीके से खेती होती थी, कैसे वो लोग जो है सिंचाई करते थे, क्या-क्या साधन उपलब्ध थे उस समय पे। तो वो बच्चों ने बहुत ही इंटरेस्ट लेके उनका सुना और हम लोग ट्रेडिशनल और मॉडर्न वेज ऑफ एग्रीकल्चर को बिल्कुल कंपेयर कर पाए।
राइट।
तो उसी के बेसिस पे क्यों ना हम असेसमेंट की एक वर्कशीट बनाएँ और पहले तो बच्चा उसमें देखिए क्वेश्चनायर बनाएगा, उसमें उसकी कम्युनिकेशन स्किल, उसकी लैंग्वेज एबिलिटी भी उसको अपनी रखनी पड़ेगी उसमें कि हम किस तरीके के सवाल जो हैं वो बनाएँ। क्योंकि और फिर देखो जैसे हमने क्वेश्चन पूछा कि दादाजी आप जब छोटे थे और आप गांव में रहते थे तो खेत कितनी दूर थे आपके घर से, और क्या आप अपने पेरेंट्स को या रिलेटिव्स को फील्ड्स में हेल्प करते थे, और जब आप छोटे थे तो आप जो बुआई होती थी, जब बीज बोते थे उसको सोइंग जो कहते हैं, तो सोइंग किस तरीके से फील्ड्स में होती थी।
जी।
तो इस तरीके से ये देखिए आपने किया यहाँ पे क्वेश्चनायर डेवलप किया है। तो बच्चा यदि इसके आंसर जो है दादाजी से पूछता है what ways were adopted to protect crops from weeds, ठीक है, how was harvesting done in those days, did you help in harvesting of crops.
हम्म।
और आगे चलिए और इंटरेस्टिंग सवाल, how was your family and community community how did they celebrate the harvest festival.
celebrate.
तो हम लोग सब अपने कल्चर से भी बच्चों को जोड़ें और पूछा वहाँ सवाल में कि कौन सा फेस्टिवल सेलिब्रेट होता है हार्वेस्टिंग में और कैसे उस टाइम पे स्टोरेज किया जाता था, और स्टोरेज के बाद जो है मंडी जब जाती थी तो आ, किस तरीके से फसलों को काटा जाता था, और हार्वेस्टिंग के दौरान आप अगर बताइए तो आपके भी यहाँ पे सेलिब्रेट होता होगा, और सब लोग अपनी भाषा में जब ये जो है मैंने यहाँ लिखा है teach me song in regional language, तो बच्चा जब रीजनल लैंग्वेज में अपने दादा या दादी या नाना नानी से एक गीत सीख कर आएगा तो खूब सारे बच्चे जब क्लास में ये वापस लेकर आएंगे अपना जो क्वेश्चनायर, तो ये ना ही उनका असेसमेंट हो रहा है लेकिन बहुत ही बढ़िया ढंग से एक कल्मिनेशन ऑफ डिफरेंट कल्चर भी जो है वो देखने को मिलेगा क्लास में।
जी। जी।
तो इस तरीके से इंटरव्यूज़ लिए जा सकते हैं, प्लम्बर से इंटरव्यू ले सकते हैं बच्चे, इलेक्ट्रीशियन से ले सकते हैं, अपना डॉक्टर से, नर्सेज से, इस तरीके से जो प्रोफेशन में हैं उनका वो इंटरव्यू ले सकते हैं। और यहाँ पे मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बना बताऊंगी कि आ, बच्चे जो हैं अपने दादा दादी और नाना नानी से हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव भी पूछे हर चीज़ का, क्योंकि आ, मेरी बेटी ने जो है अपने नाना से इतने छोटे छोटे सवाल पूछे, उसकी इंग्लिश की टीचर ने दिया था चाहे ये होमवर्क कि आपका पहला स्कूल कौन सा था, आपके पहले बचपन के दोस्त के क्या नाम थे, और जब पार्टीशन हुआ तब आप क्या कर रहे थे, तब आ, जो है मेरे फादर जो हैं वो चौथी क्लास में थे, तो उन्होंने जो वो बातें बताई तो कुछ बातें ऐसी थी जो मुझे भी नहीं पता थी।
हम्म। जी।
तो इस तरीके से बच्चा जो है एक नई ओल्डर जनरेशन से जो है वो नॉलेज ग्रहण करेगा।
जी।
तो ये एक तरीका बहुत अच्छा है। अब थोड़ा सा
तो जो जी हमारे पास अभी चार मिनट बचे हुए हैं करीबन। जी।
ओके, तो चलिए हम थोड़ा सा वाइंड अप करते हैं। तो ये इसमें एक कॉन्सेप्ट मैपिंग जो है वो मैं लेकर आई हूँ कि कॉन्सेप्ट मैप से भी हम असेसमेंट कर सकते हैं। कॉन्सेप्ट मैप में देखिए अगर दो तीन कॉन्सेप्ट्स जुड़ते हैं तो बच्चे को प्लांट्स के बारे में पढ़ाया, एक बच्चे ने इस तरीके का कॉन्सेप्ट मैप बनाया, दूसरे ने ऐसा बनाया, तो दोनों सही हैं।
जी। हम्म।
क्योंकि ये भी हम ध्यान रखें कि हमेशा एक ही उत्तर जो है एक सवाल के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो सही होगा।
राइट।
तो इस बच्चे ने बोला कि सन जो है वो सपोर्ट करता है प्लांट लाइफ को और प्लांट प्रिवेंट करते हैं इरोजन, और वो कपड़ा उससे हम लोग बना सकते हैं और वो बच हम लोगों के लिए खाना भी बनाते हैं, और इस तरीके से उसने इसको जोड़ा।
अप्रोचेस। हम्म।
इस बच्चे ने कहा कि भाई प्लांट में रूट्स होते हैं, रूट्स जो है वो पानी एब्जॉर्ब करते हैं और प्लांट्स में जो लीव्स हैं उनको भी पानी चाहिए होता है, तो उसने इस पानी से इसको जोड़ा।
हम्म।
और सनलाइट भी चाहिए होती है, सन का कलर होता है येलो और फ्लावर्स भी कई बार येलो होते हैं।
येलो।
तो इस तरीके से बच्चे के मन में जो है वो इंटरनलाइज कैसे कर रहा है नॉलेज, वो निकल कर आ जाती है।
राइट।
तो ये एक बहुत ही बढ़िया तरीका हो गया असेसमेंट का। फिर एक जो है drag and drop based assessment होता है कि आपने कुछ जैसे जंबल्ड शब्द दे दिए और यहाँ पे आपने कुछ कंटेनर्स रखे हैं, तो बच्चा जैसे प्लास्टिक बैग है उसको कहाँ पे ड्रैग करके जाएगा कि ये लैंडफिल के लिए जाना है, न्यूज़पेपर और journals green big composting pit है तो वो यहाँ ड्रैग करके इसमें भरेगा।
हम्म।
तो डिफरेंट डिफरेंट जंबल्ड शब्द देके और आप लोग जो है कंटेनर्स बना सकते हैं और उसमें drag and drop based questions हो जाते हैं। तो एक हो गया डायग्राम बेस्ड असेसमेंट, इसमें सिर्फ हमने डायग्राम रखा है और हमने कोई स्टेम स्टेटमेंट नहीं दिया, बच्चा सिर्फ डायग्राम देखे। और ये थोड़ा हटकर सवाल है, यूजली हम कहते हैं मेटल में एसिड डाला जाए या मेटल में बेस डाला जाए, तो यहाँ हमने एल्युमिनियम फॉइल कर दिया कि एल्युमिनियम फॉइल में जब सोडियम हाइड्रोक्साइड डाला, ये बच्चा देख ही रहा है खुद, सो सिर्फ देख के आंसर उसको लिखना है।
हम्म।
और एक यहाँ पे मैं दिखा देती हूँ, क्रॉसवर्ड पजल्स भी हम लोग डेवलप कर सकते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट जो है जम्बल्ड अप शब्द दे दिए कि इसमें जो है आपने हर्बीवोर्स, कार्निवोर और ओमनीवोर्स आपको ढूंढने हैं। तो जैसे बच्चा यहाँ पे ढूंढ लेता है कि ये काऊ है, इसी तरीके से वो जम्बल्ड शब्द जो है डिफरेंट जो है यहाँ पे गोट दिख रहा है आपको, ह्यूमन दिख रहा है, तो ये बच्चे जो है बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से कर सकते हैं।
राइट।
और ये who eats हुम, ये भी एक वेब है, आ, ये आप करिए कि देखिए कौन किसको खाता है, तो ज़रा बनाइए डिफरेंट कलर से।
जी। I would say बफलो खाता है ग्रास, गोट भी खाता है ग्रास और स्नेक, इंसेक्ट।
वेरी गुड। तो इसी तरीके से आप हम आगे बढ़ सकते हैं।
यस।
तो यही चीज़ को अलग तरीके से पूछने के लिए इसको हमने एक सर्कल में भी क्वेश्चन को रख दिया कि यहाँ पे रख दिए जानवरों के नाम, वो क्या-क्या खाते हैं और उनको बड़े-बड़े उसमें कैटेगराइज कर देते हैं।
हम्म।
तो सेम असेसमेंट को हम डिफरेंट तरीके से पूछ सकते हैं। और लास्ट में मैं आप लोगों को एक जो है ख़त्म करूँगी इससे कि बच्चों को कम्युनिकेशन स्किल्स एंड उनकी जो लैंग्वेज एबिलिटी को टेस्ट करने के लिए इंस्टेड ऑफ आस्किंग कि गार्बेज हमें जो है वो कैसे सेग्रीगेट करें, व्हाट इज़ गार्बेज या पॉलीथीन का क्या नुकसान है, हमने देखिए एक इमोशनल एम्पथी को टच करने के लिए लाइफ स्किल्स को बच्चों से पूछा कि रैग पिकर के बारे में लिखें या cow eating a polythene bag, अगर आपने वो देखा तो आपको क्या महसूस हुआ उसके बारे में लिखें। और अगर कोई एक गंदी सी स्मेल आ रही है, गार्बेज पड़ा है एंट्रेंस ऑफ हाउस, तो आपको क्या फीलिंग्स आएंगी उसके बारे में तीन चार जो है आप पैराग्राफ लिखिए तीन चार लाइंस के साथ। और ये करने के बाद जब बच्चा लिख कर आता है तो वो उस भावना को समझेगा कि एक रैग पिकर को क्या अंडरगो करना पड़ता है। और जब वो सवाल ऐसा पैराग्राफ लिख दे तो अब आपसे उन्हों उनको आंसर नहीं पूछना, आप उनसे बोलिए कि दो तीन क्वेश्चंस बनाइए। तो कई बार जब बच्चा खुद क्वेश्चंस बनाता है तो भी ये असेसमेंट होता है, क्योंकि उसकी कंसेप्ट क्लैरिटी होगी तभी वो बच्चा सवाल अच्छे बना पाएगा।
जी।
तो ये आज जो है इस तरीके से आई होप कि ये बच्चों को ये तो समझ आ गया हो कि कितने इनोवेटिव तरीके से जो है उनका असेसमेंट हो सकता है।
जी। बिल्कुल। जी बिल्कुल। तो आज के सेशन में हमने जाना सैचुरेटेड सॉल्यूशन के कॉन्सेप्ट को समझा और साथ ही हमने इतने सारे इनोवेटिव वेज को समझा असेसमेंट के असेसमेंट से जुड़े हुए, और इन सारी जानकारी के लिए इतने इनोवेटिव वेज ऑफ असेसमेंट को समझाने के लिए रविजोत जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू शिल्पा, आ, मौका दिया मुझे बच्चों को ये सब समझाने के लिए।
और अगले सेशन में हम बात करेंगे कक्षा सातवीं के इंग्लिश विषय से जुड़े हुए कुछ मुद्दों पर, और इसी के साथ मैं आप सबसे विदा लेती हूँ। हाजिर होंगी आपके साथ आपके सामने अगले सेशन में।
Thank you so much.